स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 Study पर इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकास के परावरतन के बारे में देखिए दसवी का एक चाप्टर है फिजिक्स का जिससे एक्जामिनेशन में कुशन्स पूछे जाते हैं और आपनों को पता है कि अभी लॉक्डाउन के टॉपिक होते हैं वह सारा मैं आप लोगों के लिए आगे भी लाते रहोंगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेजन देखिए सबसे पहले बात करेंगे प्रकास का परावरतन क्या होता है तो सिंपल सी बात है कि परावरतन का मतलब होता है वापस लोट आना जब प्रकास के क कि इसे भी परावरतक सतह पर पड़ती है तो वह पुणा वापस लौट आती है इसी घटना को हम लोग प्रकास के परावरतन के नाम से जानते हैं तो देखिजह मैंने यहाँ पर लिखा भी है उसका पड़ी वास्थędzie टीक है प्रकास क्या है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्रकास के बारे में ठीक है प्रकास क्या होता है तो देखिए प्रकास उरजा का एक सवरूप है जिसके सायता से हम किसी भी वस्तुवों को देख पाते हैं ठीक है ठीक है ठीक है होता क्या है जिसे कि माल लीजिए कि आपका यह यहां पर कोई बल्व है ठीक है और यहां पर हमारा आख है सपोस कीजिए तो हम आगर यहां पर रखे वस्तुव को देखना चाहें तो कैसे देखेंगे तो यहां से लाइट सोर्च से लाइट आएगी इस पर परेगी और यह हमारी आखों तक जाएगी तो देखें यहां पर किसी भी वजबद करने के दो कर दो की जरूरत होगी चिक है एक तो आएगा आपका आख के नीचे वाले मचल पर और सब्द मेड़ने थीक है कम से कम दो ज्यादा से ज़्यादा जितने हो सकें टिक है तो जब अन्हीं करके हमारी आँखों तक आती है तब हम इस वस्तू को देख पाते हैं ठीक है तो समझ में आ गया होगा प्रकास क्या है प्रकास एक प्रकार की उरजा है जिसके कारण हम किसी भी वस्तू को देख पाते हैं ठीक है अब देखे मैंने यहां पर यह बताया कि यह कोई भी अब्ज प्रकास शुरोत कहेंगे याद रहेगा अब नेक्स्ट है आपका कि वैसी वस्तु जो प्रकास उत्सरजित करता है उसे क्या कहेंगे तो देखिए प्रकास उत्सरजित करने वाले वस्तु को प्रदिप्त वस्तु कहते हैं जैसे प्रकास कौन-कौन सा उत्सरजित करता है तो ह वेसे वस्तु जो प्रकास उत्सरजित नहीं करता हो, उसे हम क्या कहेंगे? तो देखिए, जो वस्तु प्रकास पुछ नाम से बुलाते हैं तो उसको गुलाते हैं इसको बुलाते हैं यह एक्जाम के लिए एक्जाम में पुछे जाते हैं कि बीम किसे कहते हैं तो याद रखेगा परकास के किरणों के समुह को ही क्या कहते हैं किरण पुंज कहते हैं अब देखे किरन पुंज कितने परकार के होते हैं तो याद रखे का किरन पुंज होते हैं तीन परकार के ठीक है एक तो अप सारी किरन पुंज एक समान अंतर किरन पुंज और एक अभिशारी किरन पुंज ठीक है हम सबसे पहले बात कर लें अप सारी किरन पुंज क्या होता ह नाम से ही अऩना होता है अप फैलना तो किया बोलेंगे जो किसी एक बीत उस सभश करण जिसमें प्रकास की किरणों के बिचका अंतर समान हों देखिए यहां पर बहुत सारे किरन निकलके जा रहे है एक दूसरे के परल जा रहे हैं ना तक है इसको हम लोग क्या बोलेंगे करेंपुंज और ये करेंपुंज कि जो किरने है वैं डुस्धे के पै continues निए तो हम इसे क्या बोलेंगे पैरलर भी बोलेंगे भीजानो गला आफ़र के on पousse फॉट जिसके जिसने जिसमें नहीं हो एक इस तरीके को लोग अंब सोधी कर देख लिए यहां पर क्या है लाइट किस तरीके से आ-से और और किसी एक भीन तो date की आसानी होती जा रही है तो इस तरीके की ङोलोग क्लूप देख लेते हैं अब थैसे पदार्थ एकने क्रॉस कर जाता है कुछ ऐसे होते हैं जिसे कोड़ा बहुत करता है तो इस चोगा capturing में इन Aurum प्रकास ग्रिवाइभ किया गया एक वैसा जिसए परकास पार नहीं कर पाता है और वैससा जिस्से के परकास थोड़ा बोहुत कर कर पाता है तो उसका नाम्करन क्या करेंगे कि परकास पार नहीं कर पाता हो उसे क्या कहेंगे और जिससे परकास का थोरा भागी पास कर पाता हो उसे क्या कहेंगे पारभासी या फिर ट्रांसलूसेंट कहेंगे अब देखिए अब हमारा में टॉपिक आता है जैसा कि चप्टर का नाम था तो चप्टर के आना ठीक है तो जब प्रकास के किरण किसी रिफ्लक्टेट सर्फेस वर पड़ती है तो वह पुनह अपने माध्य में लोट आती है यह यू कहें कि वापस लोट आती है इसी घटना को हम लोग बोलते हैं प्रकास का परावर्दन जैसे यहां पर देख लेजें यह आपका क्या में पूछे जाते है अब देखिए यहा पर आपको पिक डिख रहा होगा यह जो आने वाले कीरन झार है यह फिर यह point इन सभी का नाम करन क्या है तो देखे यह जो किरन आ रही है यानि कि परावर्तक सतह पर आने वाली किरन को बोलते हैं आपतित किरन क्या कहते हैं अब देखे यह जो आपतित किरन दरपन यह जो दरपन है इसके जिस बिंदू पर पड़ी यानि कि आपतित किरन परावर्तक सतह के जिस बिंदू पर आपतित होती है उसे क्या कहेंगे तो उसे कहते हैं आपतन बिंदू ठीक है और देखे इसी आपतन बिंदू पर अगर हम एक नॉर्मल डाल दे यानि कि बोलेंगे अभी लम्ब कहेंगे तो इस तशचिके से रेलेटेट करके एकजामी बहुत सारे पूछे जाते हैं जिके चलिए तो हम देख लेते हैं क्या है अपतित कीरण किसे कहेंगे तो मैंने अब जस्ट कहुं था परावरतिक सत्ह पराने वाले कीरणों को आपतित किरन कहते हैं, परावर्तित किरन किसे कहेंगे, तो परावर्तक सतह से ठकरा कर लोटने वाले किरन को परावर्तित किरन कहेंगे, आपतन बिंदू, यानि कि परावर्तक सतह के जिस बिंदू पर आपतित किरन पड़ती है, उसे आपतन बिंदू कहेंगे, नॉर्मल या कीरन आ रही है ठीक है और यह जो नॉर्मल है इसके बीच का जो एंगल बनता है उसी को बोलते हैं आप तन कौन ठीक है और यहां से जो कीरन परावर्तित हो रही है और यह जो अभिलम के साथ एंगल बनाता है इसको बोलते हैं क्या परावर्तन कौन तो क्या याद रखेंगे आपतन कोन किसे कहेंगे तो आपतित कीरन अभिलंब के साथ जो कोन बनाती है उसे हम क्या कहेंगे आपतन कोन कहेंगे ठीक है और परावरतित कीरन अभिलंब के साथ जो कोन बनाती है उसी को क्या बलेंगे परावरतन कोन कहेंगे तो देखें वही चीज मैंने यहाँ पर लिख रहा है ठीक है चलिए देखिए प्रकास के प्रावरतन से रिलेटर नियम पूछे जाते हैं एक्जामिनेशन में तो याद रखेगा प्रकास के प्रावरतन के कितने नियम है तो प्रकास के प्रावरतन के दो नियम है एक क्या है आपतित किरन प्रावरतित किरन तथा विलम ती तो यह जो आपतित किरन है और यह जो परावरतित किरन है और अभी लंभ है तीनो एक ही तलपर होंगे कौन से तलपर एक ही तलपर होंगे सिंपल जी बात है जभर हम लोग किसी भी आईना पर लाइट को इमिट जाएंगे तो क्या होगा? एक ही सर्फेस पर लाइट जाएगी और वहां से परावर्तित होगी क। दूसरे सर्फेस पर लाइट आपको स्कुम मिलेगा? नहीं देखने को मिलेगा तो क्या हो पहला नियम क्या है पहला नियम है आपतित किरन परावरतित किरन और अभिलम तीनों एक ही तल में होते हैं तो वही चीज मैंने यहाँ पर लिखा भी है क्या लिखा है पहला नियम है आपतित किरन परावरतित किरन तथा विलम तीनों एक ही तल में होते हैं और आप तन कौन परावरतन कोन के बड़ावर होता है चीज़ग है कि अगे कि अगे कि अगे